Welcome दोस्तों हमारे RK Electricals YouTube channel पर। ये देखते हैं दोस्तों ये घर में कैसे तार खींचते हैं, वो अंडरग्राउंड में कैसे तार घुसता है अंदर और कैसे डालेंगे उसको दिखाएंगे। तो देखिए दोस्तों ये हमारा जो पाइप दिया रहता है छत में, वो जो पाइप को पहले साफ़ करेंगे। साफ़ करने के बाद ये हम जीआई तार से दोस्तों चेक करेंगे कि कौन सा पाइप कहाँ गया है। फिर उसके बाद हमें तार सिलेक्शन करना है, कहाँ पर कितना तार डालेंगे, उसी हिसाब से तार सिलेक्शन करके तार को रेडी करके हम डालेंगे। देखिए ये घर का मेन लाइन दिया जा रहा है जो कि हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स से आएगा। तो इसमें घर के लिए 2.5 का तार देंगे और एसी के लिए देखिए ये 4 स्क्वायर एम का तार दिया जा रहा है और उसके साथ इन्वर्टर के लिए एक 1.5 का तार देंगे। अर्थिंग के लिए दोस्तों एक 0.75 का तार देंगे। तो कुल मिलाकर ये देखिए 4 स्क्वायर एम का एक तार लग गया है। फिर इसके इसके ऊपर दो दूसरा वाला देंगे। पहले वो जो जीआई होता है दोस्तों उसको थोड़ा बेंड कर देंगे। ये देखिए कैसे बेंड हुआ है इसमें। और बेंड क्यों करेंगे कि ये जो तार को हम खींचेंगे उधर से थोड़ा प्रेशर आएगा तो ये निकल के बाहर ना आ जाएगा। देखिए ये एक दो ये एसी का पॉइंट आ गया जो एसी के लिए सप्लाई आएगा 4 स्क्वायर एम का। फिर उसके बाद हम 2.5 का डालेंगे, बीच में 0.75 और 1.5 को इसी में ही डाल देंगे और बाद में ऊपर में 2.5 का डालेंगे। देखिए ये कैसे एक एक करके, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक ऐसे करके देंगे। अगर एक साथ में दो तीन तार को ऐसे जीआई में लपेटेंगे तो वो थोड़ा मोटा हो जाएगा, जिसका कि वो पाइप में थोड़ा टाइट हो सकता है। इसलिए एक के ऊपर एक, एक के ऊपर आगे की तरफ करते हुए दे देंगे। तो तार का जितना मोटाई रहेगा ये जीआई में भी उतना ही मोटाई रहेगा। तो देखिए ये अभी हमारा तार लग चुका है। ये देखिए पहले ये हमारा 4 स्क्वायर एम का दो तार इसमें, ये देखिए पीला वाला और ये ब्लैक वाला, फिर ये 1.5 रेड वाला, और इसके बाद ये जो पीला वाला देखिए ये 0.75 का और बाकी दो तो 2.5 का। तो ये चला जाएगा हमारा दोस्तों इसी रूम का मेन लाइन हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स तक चला जाएगा। देखिए इसको कैसे खींचते हैं। उधर डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स में हमारा जीआई निकल चुका है, उधर से अभी खींचेंगे ये अंदर ही अंदर जाएगा। देखिए ये कैसे पाइप डालते हैं दोस्तों, हमारे दूसरे वीडियो में डाला हुआ है। ये जब छत की ढलाई होता है तब इसका पाइपिंग हम किए रहते हैं पहले से ही। देखिए यहाँ डीबी का जंक्शन बॉक्स ऊपर दिया हुआ है, उसी जंक्शन बॉक्स में इसका तार निकल कर आएगा। देखिए यहाँ निकल आया। और ये तार को दोस्तों डीबी से तकरीबन मिनिमम डेढ़ फीट ज़्यादा करके रखेंगे, क्योंकि वो डीबी बॉक्स में ड्रेसिंग होके लगेगा और न्यूट्रल वगैरह भी वैसा ही रहेगा। दोस्तों ये तो हो गया मेन लाइन का। अभी देखिए रूम का लाइटिंग कैसे, ये देखिए फैन पॉइंट एक बीच में डाला हुआ है, वहाँ से यहाँ तक आएगा। तो जित इसमें चार लाइट पॉइंट दिया हुआ है, एक फैन पॉइंट दिया हुआ है। तो दोस्तों देखिए इसमें दो लाइट का पॉइंट आ चुका है, एक कॉमन न्यूट्रल के साथ। अभी यहाँ ये जो फैन का भी तार डाल दिए, देखिए इस इसमें से उधर से कैसे आ रहा है, ये यहाँ आ गया दोस्तों, एक फैन पॉइंट का और दो लाइट का। बाकी और एक लाइट का यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ से स्विच बोर्ड के लिए नीचे जाएगा। तो देखिए दोस्तों ये कैसे आ रहा है। अभी ये जो आखिरी वाला सीलिंग का लाइट पॉइंट दिया हुआ है उसमें से तार डालेंगे। देखिए ये जीआई को निकाल दिए उधर, फिर ये नीचे हमारे तार उसमें लग जाएगा। इसमें दो तार लगेगा, फिर जो न्यूट्रल के लिए, फिर जो न्यूट्रल रहेगा वो पहली वाली पॉइंट में वो जॉइंट हो जाएगा। मतलब हर पॉइंट के लिए एक एक फेज का आएगा स्विच बोर्ड से, और पाँच पाँच पॉइंट के लिए हम एक न्यूट्रल देते हैं वन पॉइंट फाइव का, जो कि कॉमन रहता है। देखिए वो तार अभी इधर निकल चुका है, अभी इसको यहाँ खींचेंगे। ये तार को भी दोस्तों ऐसा ही खींच के जो हमारा स्विच बोर्ड रहेगा, स्विच बोर्ड में जितना रहेगा दोस्तों उससे एक से डेढ़ फीट ज़्यादा रखना है, क्योंकि कनेक्शन के वक्त उसका ज़रूरत होता है। अगर फ्यूचर में भी उसका ज़रूरत होता है, कभी कभार मेंटेनेंस में या कुछ काम होता है तब। ये देखिए हमारा तार इधर निकल आया है, और उसके बाद हम थोड़ा बोर्ड से नीचे करके इसको काट देंगे। ठीक है, ये हमारा तार देखिए आ चुका है। ये सब टेप मारा हुआ है उधर मेन लाइन का, और ये दो आ गया टू ए का और बाकी सब पॉइंट का। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक एंड शेयर करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।